तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है 2025 के एग्जाम के लिए, और आज के इस वीडियो में हम लोग उर्दू का चैप्टर नंबर वन कंप्लीट करने वाले हैं। मात्र इस एक वीडियो में पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाने वाला है, चैप्टर नंबर वन जिसका नाम है Nazir ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। बड़ा ही मज़ेदार चैप्टर है और इस चैप्टर के जो राइटर हैं मिर्ज़ा Farhatullah beg, राइटर को हिंदी में तो लेखक कहा जाता है लेकिन उर्दू में क्या कहते हैं सोचिए ज़रा, मुसन्निफ़ कहते हैं। तो लेखक को उर्दू में मुसन्निफ़ कहते हैं। तो क्वेश्चन पूछा जाता है कि Nazir ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी के मुसन्निफ़ कौन है। ऑप्शन में दिया रहेगा मिर्ज़ा Farhatullah beg, धीरे से टिक करना है। कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं आप लोग के बोर्ड एग्जाम में, ठीक है, कौन कौन से वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को आप लोग को कवर कराया जाएगा और हंसते खेलते हुए बड़े ही मज़ेदार अंदाज में हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट भी कर लेंगे और पता भी नहीं चलेगा। तो वीडियो तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ा ही एनर्जेटिक होने वाला है। आराम से सब्र और तहम्मुल के साथ हम लोग पूरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे। ज़्यादा जल्दबाजी नहीं है, ज़्यादा हड़बड़ी नहीं, क्योंकि आप लोग जानते हैं हड़बड़ी में गड़बड़ी हो जाती है, ठीक है। तो एकदम ज़्यादा जल्दबाजी नहीं, एकदम आराम आराम से चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि चैप्टर नंबर वन है। अभी आप सोचिए आप लोग का एग्ज़ाम बहुत दूर है, अभी तो समझिए कि ये मार्च चल रहा है ना, तो आप लोगों का एग्ज़ाम फरवरी में होगा, मतलब अगले साल 2025 के फरवरी में। तो आराम से हम लोग पढ़ेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं होगा। अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग वीडियो को फास्ट भी कर सकते हैं, यूट्यूब ने सभी फीचर्स दे रखा है। अगर आप लोगों को बोर्ड पर लिखा हुआ धुंधला दिखाई दे रहा है तो क्वालिटी बढ़ा लीजिए, सेवन ट्वेंटी पिक्सल नहीं तो ten eighty ten eighty pixel में करके देखिए, एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग स्पीड बढ़ा भी सकते हैं, और अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ तो आप और भी ज़्यादा स्पीड स्लो कर सकते हैं, ठीक है ना। तो सभी तरह के फीचर्स यूट्यूब ने देख दे रखे हैं। अगर आप लोग जूम करना चाहते हैं तो जूम कर लीजिए, जूम आउट करना चाहते हैं जूम आउट कर लीजिए, तरह तरह के फीचर्स हैं, तो फ़ायदा उठाइए। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैप्टर नंबर वन कंप्लीट होने वाला है, नाम बता ही दी, Nazir ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी। सारा चैप्टर कंप्लीट करेंगे और मिर्ज़ा Farhatullah beg के बारे में, यानी कि जो मुसन्निफ़ है उनके बारे में सारा डिटेल्स देखिए मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मस्ट इंपॉर्टेंट। जितना चैप्टर से क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है उतना राइटर से पूछा जाता है, तो याद रखिएगा मुसन्निफ़ के बारे में जानना और उनके बारे में समझना, उनके बारे में सारा डिटेल्स याद रखना आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए समझते हैं मिर्ज़ा Farhatullah beg यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में। उसके बाद से मैं आप लोगों को ये चैप्टर पढ़ाऊँगी। ये चैप्टर जो है ना एक khaka है, khaka किसे कहते हैं ये भी आप लोगों को बताया जाएगा, टेंशन नहीं लीजिए, एकदम ज़बरदस्त अंदाज में हम लोग समझेंगे। बस आप लोग जुड़े रहिए। स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए, ताकि सभी लोग, सभी स्टूडेंट इस वीडियो का लाभ उठा सके, सभी लोगों का भला हो। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को Gyapan academy के इस प्लेटफॉर्म से जोड़ना है आपको, क्योंकि यहाँ पर पढ़ाई टेंशन और प्रेशर के साथ नहीं बल्कि इंटरटेनमेंट के साथ की जाती है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा। तो चलिए समझते हैं यहाँ पर मिर्ज़ा Farhatullah beg के बारे में। देखिए मिर्ज़ा Farhatullah beg जो कि Nazir ahmad के शागिर्द रहते हैं, शागिर्द को इंग्लिश में कहा जाता है स्टूडेंट और हिंदी में कहते हैं विद्यार्थी, यानी कि स्टूडेंट को ही उर्दू में क्या कहते हैं हम लोग, शागिर्द कहते हैं, और उस्ताद को टीचर कहा जाता है, टीचर को उर्दू में उस्ताद। तो मिर्ज़ा Farhatullah beg Nazir ahmad के क्या रहते हैं, तो शागिर्द रहते हैं। और Nazir ahmad मिर्ज़ा Farhatullah beg के तब क्या कहलाएंगे, तो उस्ताद यानी कि टीचर कहलाएंगे। तो ये अपने उस्ताद पर ही ये खाका लिखे हैं, जो कि मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगी। सबसे पहले मिर्ज़ा Farhatullah beg के बारे में जानते हैं। मिर्ज़ा Farhatullah beg के जो जद अमजद है ना, मिर्ज़ा अफजल बेग, आप यूँ कह सकते हैं परदादा, वो बदख्शां को तर्क करके शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आ गए थे। यानी कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि मिर्ज़ा Farhatullah beg के जो जद अमजद हैं मिर्ज़ा अफजल बेग, परदादा आप यूँ कह सकते हैं, तो वो बदख्शां जो है ना वतन को छोड़ करके, यानी कि बदख्शां को छोड़ करके तर्क वतन करके, तर्क का मतलब क्या होता है, छोड़ देना, यानी कि उस वतन को छोड़ करके वो कहाँ आ गए थे, शाह आलम सानी के ज़माने में हिंदुस्तान आ गए थे। और हिंदुस्तान में कहाँ पर, तो दिल्ली में आए थे ये, और फ़ौज में मुलाजिम हो गए, यानी कि फ़ौज में इनकी नौकरी लग गई, ठीक है, फ़ौज में ये नौकरी करने लगे। और इनके जो दादा थे ना, दादा का नाम याद रखिएगा मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग था। तो मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग जो इनके दादा थे, उनकी माली हालत अच्छी नहीं थी, मतलब कि इन ये अपने परिवार का अच्छे तरीके से पालन पोषण नहीं कर सके, पैसों की कमी हो गई थी, आर्थिक स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, जिसकी वजह से क्या हुआ कि इनके पूरे ख़ानदान को दिल्ली को भी छोड़ देना पड़ा। दिल्ली को छोड़कर वो हैदराबाद आ गए, यानी कि दिल्ली से हिजरत करके, माइग्रेशन करके ये लोग कहाँ आ गए, तो हैदराबाद आ गए। लेकिन हैदराबाद आने से पहले जब ये लोग दिल्ली में था तो दिल्ली में ही मिर्ज़ा Farhatullah beg की पैदाइश हुई थी। कब, तो अगस्त अट्ठारह सौ पचासी में। सभी जितने भी रिसर्चर हैं वो लोग बताते हैं कि इनकी पैदाइश अट्ठारह सौ तिरासी में हुई थी, लेकिन अठारह सौ तिरासी गलत है। मिर्ज़ा Farhatullah beg खुद बताते हैं कि हमारी जो पैदाइश हुई थी वो अठारह सौ पचासी में हुई थी। तो याद रखिएगा अगस्त अठारह सौ पचासी में मिर्ज़ा Farhatullah beg की पैदाइश हुई थी। ये क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछा जा चुका है प्रीवियस ईयर में, ठीक है। और प्रीवियस ईयर में कहाँ कहाँ से किस किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो तो आप लोग को साथ में बताते भी चलूँगी। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा गया था कि मिर्ज़ा Farhatullah beg के जद अमजद कहाँ से तर्क वतन करके दिल्ली गए थे, तो कहाँ से तर्क वतन करके गए थे, तो बदख्शां से तर्क वतन करके गए थे। ऑप्शन में बदख्शां दिया था, ठीक है ना। तो ये सारा पॉइंट आप लोग जो भी मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ आप लोगों के लिए मस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अट्ठ-, अगस्त अठारह सौ पचासी में मिर्ज़ा Farhatullah beg की पैदाइश हुई थी और दिल्ली में हुई थी, जैसा कि मैं आप लोगों को बता ही दी, मोहल्ला चूड़ी वालान, मोहल्ला चूड़ी वालान दिल्ली में अगस्त अठारह सौ पचासी ईस्वी में मिर्ज़ा Farhatullah beg की पैदाइश हुई थी। इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम क्या था, तो मिर्ज़ा हशमतुल्लाह बेग था, और इनकी वालिदा का नाम था मुशर्रफ जहाँ बेगम। और मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह अभी दस ही रोज़ के थे, यानी कि दस ही दिन के थे जब इनकी पैदाइश हुई थी, अभी ये दस ही दिन के थे ना, तो इनकी वालिदा यानी कि मुशर्रफ जहाँ बेगम का इंतकाल हो गया, ठीक है। जब इनकी वालिदा यानी कि माँ की मौत हो गई और ये दस दिन के थे, तो फिर इनकी परवरिश पालन पोषण कौन किया, तो इनकी बेवा फूफी थी जिनका नाम था हुस्न जहाँ बेगम। तो ये अपने औलाद की तरह Farhatullah beg को पाली थी, ठीक है ना, क्योंकि दस ही दिन में, जब ये दस ही दिन के थे तभी इनकी माँ का इंतकाल हो गया। तो जो औलाद की तरह पालने का काम, पालन पोषण का काम की थी, वो इनकी फूफी हुस्न जहाँ बेगम की थी, ठीक है ना। सैयद वली उल्लाह ने बिस्मिल्लाह कराई थी। अच्छा देखिए, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया जो वहाँ का मस्जिद है ना, वहाँ के मस्जिद के एक बुज़ुर्ग आदमी थे जिनका नाम था सैयद वलीउल्लाह। तो सैयद वली वलीउल्लाह ने मिर्ज़ा Farhatullah की बिस्मिल्लाह कराई थी, यानी कि जो इब्तदाई तालीम होता है, शुरुआती शिक्षा देने का काम, वो सैयद वलीउल्लाह किए थे। तो बिस्मिल्लाह कौन कराया? सैयद वलीउल्लाह, जो कि एक बुज़ुर्ग आदमी थे, उसी मोहल्ला आप यूँ कह सकते हैं हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया के, ठीक है, मतलब कि मस्जिद था, उसी मस्जिद के एक बुज़ुर्ग आदमी थे सैयद वलीउल्लाह। तो वो बिस्मिल्लाह कराए थे मिर्ज़ा Farhatullah beg की, मतलब पढ़ाई की शुरुआत इन्हीं से हुई थी। और फिर ये कुरान शरीफ पढ़े थे, यानी कि मिर्ज़ा Farhatullah beg जो है ना, ये कलाम पाक किससे पढ़े थे? तो मौलवी कमरुद्दीन से, ठीक है। मौलवी कमरुद्दीन नाम सुनकर तो हमारे खुद मौलवी साहब की याद आ गई, ठीक है, कोई बात नहीं है, कभी कभी कोई ऐसे नाम होते हैं जिससे अपने किसी रिश्तेदारों की भी याद आ जाती है, ठीक है। तो कुरान शरीफ पढ़े थे मिर्ज़ा Farhatullah beg किससे? तो मौलवी कमरुद्दीन से। और इन्होंने आगे चलकर इंट्रेंस एग्ज़ाम पास किया था गवर्नमेंट हाई स्कूल कश्मीरी दरवाज़ा दिल्ली से, ठीक है। उसके बाद से ये आगे जाकर हिंदू कॉलेज में उन्नीस सौ एक में दाखिला ले लिए, यानी कि हिंदू कॉलेज में इनका एडमिशन हो गया कब? तो उन्नीस सौ एक में, ठीक है ना। और दाखिला जब उन्नीस सौ एक में लिए तो वहाँ पर पढ़ाई करना स्टार्ट कर दिए, वहाँ की तालीम हासिल की और उन्नीस सौ तीन में इन्होंने इंटरमीडिएट की भी सिंध हासिल कर ली, यानी कि इन्हें उन्नीस सौ तीन में इनका इंटरमी-, इंटरमीडिएट भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। बीए यानी कि ग्रेजुएशन ये किए थे सेंट स्टीफेंस कॉलेज से, सेंट स्टीफेंस कॉलेज से ये बीए किए थे, यानी कि बैचलर ऑफ आर्ट्स, ठीक है, ग्रेजुएशन। और एमए, एमए में ये दाखिला लिए थे, एडमिशन लिए थे, लेकिन इनका तबीयत ठीक नहीं रहता था, जिसकी वजह से दाखिला तो लिए थे लेकिन एमए की पढ़ाई पूरी नहीं कर पाए, ठीक है। तो आप यूँ कह सकते हैं कि इनकी जो तालीम थी, मतलब ये तालीम जो हासिल किए थे वो बीए यानी कि ग्रेजुएशन तक ही तालीम हासिल किए थे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तलाश मुआश के सिलसिले में ये हैदराबाद आकर वहाँ के एक स्कूल में अंग्रेज़ी के मुअल्लम, मुअल्लिम मुकर्रर हुए, यानी कि तलाश मुआश नौकरी के, देखिए मुआश यहाँ पर तीन नुक्ता रहेगा, ठीक है। तो ये नौकरी के सिलसिले में मतलब जॉब करने के लिए आए थे कहाँ पर? हैदराबाद। और हैदराबाद आकर वहाँ के एक स्कूल में ये अंग्रेज़ी के मुअल्लिम यानी कि इंग्लिश के मुअल्लिम मुकर्रर हो गए और नौकरी करने लगे, ठीक है। फिर आगे चलकर ये हाई कोर्ट में काम करना स्टार्ट कर दिए। हाई कोर्ट में उन्नीस सौ आठ में ये मुतरजिम के तौर पर आप यूँ कह सकते हैं मुकर्रर हो गए और काम करने लगे। मुतरजिम मतलब होता है ट्रांसलेटर। उन्नीस सौ आठ में ये हाई कोर्ट में क्या बन गए? मुतरजिम बन गए, यानी कि ट्रांसलेटर का काम करते थे। और फिर वहीं पर ये पढ़ाई करते थे, मतलब अब हाई कोर्ट में ये लग गए तो फिर वकालत का ही इसी तरीके से हाई कोर्ट से रिलेटेड ही पढ़ाई करने लगे और फिर उन्नीस सौ दस में ये जुडिशियल इम्तहान पास कर लिए। ठीक है, उन्नीस सौ दस में कब पास किए थे? उन्नीस सौ दस में जुडिशियल इम्तहान ये पास किए थे और आगे चलकर उन्नीस सौ उनतालीस में ये हाई कोर्ट के इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टिंग अफसर बन गए। ठीक है, और वहीं से ये उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में सुबुकदोश हुए थे, यानी कि रिटायर हुए थे। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देना चाहती हूँ ताकि जो कुछ काचा आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा वो अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए, नौकरी की तलाश में ये हैदराबाद आए थे और हैदराबाद आकर एक स्कूल में ये इंग्लिश के मुअल्लिम मुकर्रर हो गए, यानी कि इंग्लिश के ये आप यूँ सकते हैं टीचर बन गए और नौकरी करने लगे। ठीक है, उसके बाद से हाई कोर्ट में ये लग गए। उन्नीस सौ आठ ईस्वी में हाई कोर्ट में ये मुतरजिम यानी कि ट्रांसलेटर बन गए थे और वहाँ पर ये नौकरी करने लगे थे। और फिर हाई कोर्ट में ही काम करते करते पढ़ाई किए और जुडिशियल जुडिशियल इम्तहान उन्नीस सौ दस ईस्वी में पास कर लिए और उन्नीस सौ उनतालीस में ये हाई कोर्ट के, मतलब उसी हाई कोर्ट के इंस्पेक्टिंग अफसर बन गए और वहीं से उनका रिटायरमेंट हुआ था उन्नीस सौ बयालीस में। ठीक है, और अगस्त उन्नीस सौ आठ में इनकी शादी हुई थी। मिर्ज़ा Farhatullah beg की शादी कब हुई थी? तो अगस्त उन्नीस सौ आठ ईस्वी में किससे? तो नसीमा सुल्ताना से हुई थी। लेकिन नसीमा सुल्ताना इनकी जो बीवी है उनका इंतकाल हो गया, तो फिर इन्होंने दूसरी शादी की जिनका नाम था हमीदा सुल्ताना। ठीक है, और आखिर में मिर्ज़ा Farhatullah beg का इंतकाल हो गया था सत्ताईस अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी को। सराय इलाही चमन में इनको दफन किया गया। याद रखिएगा, सत्ताईस अप्रैल उन्नीस सौ सैंतालीस में इनका इंतकाल हुआ था। ठीक है, अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद का रिसाला उर्दू से उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में तबाह हुआ। क्या तबाह हुआ? देखिए, ये जो Nazir ahmad ki kahani कुछ मेरी कुछ उनकी ज़ुबानी, ये जो खाका है ना, ये खाका को प्रकाशित किया गया था, शाये किया गया था अंजुमन तरक्की उर्दू हिंद का एक रिसाला यानी कि पत्रिका था जिसका नाम था उर्दू। तो इसी पत्रिका के ज़रिए जो है ना उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में ये जो खाका है इसको तबाह यानी कि प्रकाशित किया गया था, शाये किया गया था। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये जो खाका है इसको कब शाये किया गया, तो उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में, और किस रिसाला के ज़रिए, तो उर्दू नाम का एक रिसाला यानी कि पत्रिका था उसके ज़रिए। ठीक है, अब ज़रा मिर्ज़ा Farhatullah beg की तसनीफ़ की बात कर लेते हैं कि इनकी तसनीफ़ें क्या हैं, यानी कि क्रिएशन क्या क्या ये लिखे हैं। तो देखिए, दिल्ली का एक यादगार मुशायरा, ये जो है ना मिर्ज़ा Farhatullah beg का ही लिखा हुआ है, यानी कि इन्हीं का क्रिएशन है। फूलों वालों की सैर, फूलों वालों की नहीं, फूल, फूल वालों की सैर, फूल वालों की सैर, ये भी जो है ना मिर्ज़ा Farhatullah beg की ही तसनीफ़ है। उसी तरीके से इंशा, दीवान यकीन, दीवान नज़ीर, मेरी दास्तान, मेरी शायरी, ये सभी जो है ना मिर्ज़ा Farhatullah beg की तसनीफ़ है। और लास्ट में इनका एक मज़ामीन का भी नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है जिसका नाम है मज़ामीन फ़रहत, और ये सात जिल्दों में प्रकाशित हुआ था। क्वेश्चन पूछा था कि मिर्ज़ा Farhatullah beg का मजमून मज़ामीन फ़रहत कितने जिल्दों में शाये हुआ? ठीक है, ऑप्शन में बताइए, साथ दिया रहेगा तो आप लोग क्या चुपचाप बैठे रहेंगे? नहीं, धीरे से टिक करना है, हड़बड़ी भी नहीं होनी चाहिए। एकदम जल्दबाजी में आप लोगों को पता ही है कि गड़बड़ी हो ही जाती है, तो आराम से टिक करना है। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग आराम से एग्जाम हॉल में बैठिएगा और जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता हो, होगा ना, तो ज़्यादा खुश होकर हड़बड़ी में गड़बड़ी मत कर दीजिएगा, आराम से धीरे से टिक करना है। इसी वजह से मैं बोलती हूँ कि धीरे से टिक कीजिएगा, ठीक है। तो मज़ामीन फ़रहत जो है ना, ये सात जिल्दों में प्रकाशित हुआ था और ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है मैं आप लोग को बता भी दे रही हूँ। क्वेश्चन एक बार पूछा गया था कि मिर्ज़ा Farhatullah beg की बिस्मिल्लाह किसने कराई, तो ऑप्शन में दिया गया था सैयद वलीउल्लाह। तो बताइए सही आंसर सैयद वलीउल्लाह ही होगा ना, तो जिस भी ऑप्शन में आप लोगों को दिखाई दे टिक कर दीजिएगा। उसी तरीके से क्वेश्चन यहाँ पर इस तरह से भी पूछा गया था कि मिर्ज़ा Farhatullah beg को कलाम पाक किसने पढ़ाया, तो ऑप्शन में दिया था मौलवी कमरुद्दीन। तो बताइए मौलवी कमरुद्दीन ही तो कुरान शरीफ पढ़ाए थे ना, कलाम पाक, ठीक है। तो इस तरह से अगर क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में पूछे तो छोड़कर नहीं आना है। ये सारा जो है ना, जो कुछ भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो मैं लिख दी हूँ बोर्ड पर, इसको आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए और स्क्रीनशॉट लेकर मोबाइल में नहीं रखना है, जीरोक्स निकलवा लेना है। नहीं तो आप लोग को पीडीएफ, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई हूँ कि पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट दे दिया जाएगा Gyapan academy official Telegram channel पर। तो अगर आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो Gyapan academy official Telegram channel का नाम है, आप लोग जुड़ जाइए। अगर ढूंढने में दिक्कत हो रही है तो लिंक जो है ना, टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, क्लिक करके आप लोग आराम से ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये जो कुछ भी पढ़ाया गया है इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम पर भी डाल दिया जाएगा, तो आप पीडीएफ लें या फिर स्क्रीनशॉट लें। मैं मुझे ये कहना है कि आप लोग जीरोक्स करवा कर निकलवा लें, ताकि ये जितना भी मैं पॉइंट बोर्ड पर लिखी हूँ, जब आप लोग जीरोक्स करवा कर निकलवा लेंगे तो कभी भी किसी भी वक्त आप लोग उठा कर देख सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं, अंडरलाइन करके, हाईलाइट करके वगैरह वगैरह, ठीक है। तो जीरोक्स करवा कर ज़रूर निकलवा लीजिएगा। अभी चैप्टर वन है, इसी तरह चैप्टर टू, चैप्टर थ्री, हर एक चैप्टर को पढ़ाया जाएगा। टोटल चालीस चैप्टर हम लोग कंप्लीट करेंगे। अभी बहुत ही लंबा समय है, ये तो अभी सिर्फ शुरुआत है, ठीक है। तो ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और समझते हैं इस चैप्टर को कि आखिर इस चैप्टर में बताया क्या गया है, कहानी कितनी मज़ेदार है, कितनी ज़बरदस्त है और एंडिंग कितना खूबसूरत है। आप लोगों को पता चलेगा, पूरी कहानी मैं आप लोगों को बताऊंगी। लेकिन कहानी को जानने से पहले, समझने से पहले, सुनने से पहले आप लोगों को ये जानना होगा कि khaka kise kahte hai, क्योंकि ये चैप्टर एक खाका है, तो खाका आप लोगों के लिए जानना बेहद ज़रूरी है। तो समझिए, यहाँ पर खाका कोई डिफ़िकल्ट चीज़ नहीं है, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है समझना, बहुत ही आसान है। khaka kise kahte hai? किसी शख्स की तहरीरी तस्वीर कशी ही खाका कहलाता है। मुझे पता है कि इसका एक परसेंट भी आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा जो मैं अभी डिफिनेशन बोली, इसको हम लोग अपनी ज़ुबान में समझेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
देखिए, खाका को ही ना आप लोगों को समझना है, एकदम आसान भाषा में समझिए। किसी शख्स की ज़िंदगी का कोई एक वाक़या उठाकर लिख कर बयान कर देना कि वो शख्स किस तरह का शख्स है, मतलब कि उसकी शख्सियत कैसी है, उसकी पर्सनालिटी, उसका व्यक्तित्व कैसा है, वो किस तरह का इंसान है, तो उस लिखे हुए को क्या कहते हैं, खाका कहते हैं। मतलब कि उस लिखे हुए को अगर कोई पढ़े तो उसको इस चीज़ का एहसास हो जाए कि जिसके बारे में ये लिखा गया है उसकी शख्सियत कैसी है, वो किस तरह का इंसान है, उसकी पूरा व्यक्तित्व कैसा है। ठीक है, तो उस लिखो लिखे हुए को क्या कहते हैं, खाका कहते हैं। मुझे पता है कि अभी भी आप लोगों को कुछ का समझ में आया होगा और कुछ का नहीं समझ में आया होगा। तो अब हम लोग एग्जाम्पल लेकर समझते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आप लोग हमें ले लीजिए। जैसे कि मान लीजिए हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी घटनाएं घटी हुई होंगी, बहुत सारे वाक़यात पेश आए होंगे हमारी ज़िंदगी में, लेकिन हमारे ज़िंदगी की किसी एक वाक़ये को उठा लिया जाए और उसको लिख कर बयान कर दिया जाए कि मैं, मतलब लिख दिया जाए जिससे पता चले कि मैं किस तरह के इंसान हूँ, मेरी शख्सियत कैसी है, मेरी पर्सनालिटी, मेरा व्यक्तित्व कैसा है, तो उस लिखे हुए को क्या कहा जाएगा, खाका कहा जाएगा। यानी कि मेरी ज़िंदगी के किसी एक वाक़ये को, किसी एक पहलू को उठाकर लिख कर बयान कर देना जिससे पढ़ने वालों को पता चल जाए कि जिसके बारे में लिखा गया है उस इंसान की शख्सियत कैसी है, वो किस तरह का इंसान है, उसकी पूरी व्यक्तित्व, उसका पूरा पर्सनालिटी कैसा है, तो उस लिखे हुए को क्या कहते हैं, खाका कहते हैं। I hope आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा। यानी कि खाका में पूरी ज़िंदगी के वाक़यात को नहीं बयान किया जाता है, बल्कि ज़िंदगी का कोई एक वाक़ये को उठाकर लिख कर बयान कर दिया जाता है कि वो शख्स की शख्सियत कैसी है, वो किस तरह का शख्स है। मतलब कि खाका लिखने का मकसद यही होता है कि ज़िंदगी का एक छोटा सा वाक़या लिखकर ये बता देना कि वो किस तरह का शख्स है, उसकी शख्सियत कैसी है, उसका व्यक्तित्व कैसा है, तो उसको क्या कहते हैं, खाका कहते हैं। I hope आप लोगों को अब खाका समझ में आ गया होगा। यानी कि ये जो खाका लिखा गया है ये ज़िंदगी का रियल का वाक़या है, यानी कि ये किसी की ज़िंदगी का रियल की घटना है। आप यूँ कह सकते हैं कि मिर्ज़ा Farhatullah beg जो कि स्टूडेंट थे, शागिर्द थे Nazir ahmad की, तो Nazir ahmad के यहाँ ये पढ़ने के लिए जाते थे, तो Nazir ahmad की हर एक, एक एक्टिविटी को देखते थे, उनकी शख्सियत को करीब से ये देखे थे, पहचानते थे, Nazir ahmad किस तरह के इंसान है ये जानते थे, अपने टीचर के बारे में ये जानते थे सब कुछ। इसी वजह से मिर्ज़ा Farhatullah beg जो है ना Nazir ahmad के ऊपर ये खाका लिखे हैं। यानी कि जब ये पढ़ने के लिए जाते थे उस वक्त के वाक़ये को बयान करते हुए बता दिए हैं कि Nazir ahmad की शख्सियत कैसी है, यानी कि ये किस तरह के इंसान है Nazir ahmad, किस तरह के उस्ताद है, इनकी पूरा इनका जो पूरा व्यक्तित्व है, इनकी पूरी पर्सनालिटी कैसी है, ये लिख कर, मतलब जो, जब आप लोग ये खाका पढ़ेंगे ना तो आप लोगों को जाहिर होगा कि Nazir ahmad किस तरह के इंसान थे, इनकी पूरी शख्सियत पता चलेगी। तो चलिए हम लोग इस खाका को समझते हैं, पढ़ते हैं कि इसमें जो वाक़या बताया गया, बताया गया है वो कैसा वाक़या है और उस वाक़ये के ज़रिए हमें Nazir ahmad के बारे में क्या पता चलता है। ठीक है, चलिए तो यहाँ पर देखिए मैं लिख दी हूँ। स्टार्टिंग जो है ना इस खाका की, इसको कहानी की तरह ही समझिए, क्योंकि वाक़या बयान किया गया है जिसके ज़रिए हमें पता चलेगा कि Nazir ahmad जो है ना ये किस तरह के इंसान है, इनकी शख्सियत कैसी है। तो बस आप लोग इस वाक़ये को कहानी की तरह समझें, देखिए, स्टार्टिंग तो बहुत ज़बरदस्त है इस चैप्टर की। मिर्ज़ा Farhatullah beg खुद अपने आप को इसमें शामिल किए हैं क्योंकि ये रियल क्या रियल का वाक़या है, मतलब Nazir ahmad की ज़िंदगी का एक वाक़या है, एक आप यूँ कह सकते हैं छोटा सा कहानी के तौर पर। तो इसमें खुद मिर्ज़ा Farhatullah beg हैं और कह रहे हैं कि मैं और मियाँदानी, यानी कि मिर्ज़ा Farhatullah beg अपने आप को बोल रहे हैं कि मैं और मियाँदानी। मियाँदानी कौन है? तो मियाँदानी जो है ना मिर्ज़ा Farhatullah beg के क्लासमेट रहते हैं, या फिर आप यूँ कह सकते हैं जिगरी दोस्त, ठीक है। तो मिर्ज़ा Farhatullah beg इस खाका की शुरुआत, इस चैप्टर की शुरुआत इसी तरीके से किए हैं कि मैं और मियाँदानी मदरसे से साढ़े ग्यारह बजे घर पहुँचे, ठीक है, यानी कि मदरसे से वापस हम लोग घर आए साढ़े ग्यारह बजे। तो यहाँ पर आप लोगों को जानना होगा कि मियाँदानी जो थे वो मिर्ज़ा Farhatullah beg के दोस्त थे, जिगरी दोस्त, एकदम जो होता है ना क्लोज फ्रेंड, उस तरह से, ठीक है। तो मिर्ज़ा Farhatullah beg और मियाँदानी दोनों जन साथ में पढ़ने के लिए जाया करते थे, मदरसा या फिर कॉलेज जहाँ पर भी जाते थे साथ में ही जाते थे। तो दोनों जन कितना बजे आए मदरसे से पढ़कर? तो साढ़े ग्यारह बजे पढ़कर आए, ठीक है। उसके बाद से खाना वगैरह खाएँ, अपना अपना काम किए और उसके बाद से सबक वगैरह याद किए और फिर दोनों जन साथ में एक बजे निकल पड़े पता पूछते पूछते। किसका पता पूछते पूछते? तो मौलवी साहब का। मौलवी साहब जो Nazir ahmad हैं, यानी कि Nazir ahmad को ही मौलवी साहब यहाँ पर कहा गया है क्योंकि ये टीचर हैं, उस्ताद हैं इन दोनों जन के, तो इसी वजह से मैं मौलवी साहब लिख दी हूँ। मौलवी साहब का मतलब क्या, Nazir ahmad आपको समझना है। तो जब ये साढ़े ग्यारह बजे मदरसे से आए और खाना वगैरह खा लिए और थोड़ा सा आराम करके अपना काम करके सबक याद करके यानी कि होमवर्क बना करके एक बजे अपने घर से निकल गए और मौलवी साहब का पता पूछते पूछाते मौलवी साहब के घर जा टपके, ठीक है। कितना बज रहा था उस वक्त? डेढ़ बजने में पाँच मिनट बाकी था। तो ये मौलवी साहब के घर जा टपके, टपक पड़े और उसके बाद से क्या देखे कि दरवाज़ा खुला हुआ था तो अंदर चले गए घर के अंदर। उनको ये नहीं पता था कि ये मौलवी साहब का घर है कि नहीं है, क्योंकि घर में कोई नहीं था, खाली था घर। एक है भी चमारिन, तो वो चुपचाप बैठी हुई थी, रस्सी में जो है ना रस्सी पकड़ी हुई थी और कुछ देर के बाद रस्सी सिर्फ हिला डुला दे रही थी, ठीक है। मतलब आप यूँ कह सकते हैं वो एक तरह से नौकरानी थी जो कि ऊँघ रही थी, यानी कि नींद आ रहा था उनको, ठीक है, सोई हुई थी और कोई नहीं था। मतलब मौलवी साहब कमरे में थे, अंदर दरवाज़ा ढक, आप यूँ कह सकते हैं बंद था, कुंडी नहीं मारा हुआ था, सिर्फ इस तरह बंद था, ठीक है। और मौलवी साहब अंदर बैठे हुए थे। तो ये लोग आंगन में गए और जाकर देखें तो घर तो बहुत अच्छा है। उसके बाद से चौकी बोला जाता है, जो बेड था चौकी, वहाँ पर बैठ गए, थोड़ा सा इंतज़ार किए और फिर ये लोग सोच रहे थे कि ये मौलवी साहब का घर है कि नहीं है, कहीं हम लोग गलत जगह तो नहीं आ गए, हमें कोई गलत पता तो नहीं बता दिया गया है। तभी क्या हुआ, डेढ़ बज गया, यानी कि मौलवी साहब की घर की जो घड़ी है उसकी टन टन की आवाज़ सुनाई दी, डेढ़ बज चुका था, ठीक है। तब ये लोग सोचे कि उठते हैं और ज़रा देखते हैं कि आखिर ये मौलवी साहब का घर है कि नहीं है, अगर मौलवी साहब है तो कहाँ है। और मौलवी साहब कमरे के अंदर ही थे, जो कि कमरा का जो दरवाज़ा था वो कुंडी मारा हुआ नहीं था, सिर्फ इस तरह से बंद था, खड़ा किया गया था और थोड़ा सा खुला हुआ था। तो ये लोग क्या किए, मिर्ज़ा Farhatullah beg उठे, मियाँदानी भी उठे और जाकर जो दरवाज़ा खुला हुआ था तो थोड़ा सा ऐसे खोल कर और ऐसे झांका नहीं जाता है कौन है अंदर कमरे के अंदर। तो ये लोग बाहर से धूप में से आए हुए थे और जब अंदर झांक कर देखे तो आप लोग जानते हैं कि जब धूप में से घर में आओ, कमरे में आओ तो सब कुछ अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता है। उसके बाद से मौलवी साहब उसी अंधेरे कमरे में बैठे हुए थे तो खुद वो नहीं दिख रहे थे, लेकिन मौलवी साहब जो है ना इन लोगों को देख लिए, ठीक है। तो जब देखे मौलवी साहब की कोई झांक रहा है तो बोले कौन है, तो जैसे ही बोले कौन है तो ये लोग डर गए। तब इन लोगों को समझ में आ गया अच्छा मौलवी साहब अंदर ही है, अंदर ही है। और उसके बाद से ये लोग तो मतलब ये हो गए, मतलब क्या बोलते हैं, खड़े हो गए और इनको पता चल गया कि हाँ मौलवी साहब है। लेकिन जो बीच चमारिन थी, यानी कि उनकी जो नौकरानी आप यूँ कह सकते हैं, वो जो है ना खिल पड़ी, यानी कि वो सोई हुई थी और नहीं अचानक कोई चिल्लाता है कौन है, तो आदमी अचानक उठ जाता है, ऐसे लगता है मतलब जो है ना अचानक डर कर उठ जाना। तो उस तरह जो उनकी नौकरानी थी वो ऐसे ऊँघ रही थी और अचानक मौलवी साहब चिल्लाए कौन है, तो अचानक उठकर ऐसे खड़ी हो गई और चारों तरफ देखने लगी, अरे ये क्या हो गया, ठीक है। तब जो है ना मिर्ज़ा Farhatullah beg और मियाँदानी वो लोग मौलवी साहब को बताए कि हम लोग, मैं Farhatullah beg और ये है मियाँदानी, हम लोग आए हैं मौलवी साहब। तो मौलवी साहब बोले, यानी कि मौलवी साहब कौन, Nazir ahmad. तो मौलवी साहब बोले कि अच्छा तुम लोग हो, आ जाओ बेटा अंदर आ जाओ, ठीक है। तो अंदर मौलवी साहब बुला लिए दोनों जन को, मिर्ज़ा Farhatullah beg और मियाँदानी को। और Farhatullah beg खड़े थे, मियाँदानी भी खड़े थे और मौलवी साहब उनका जो चौकी था उसी पर वो बैठे थे। वो बोले कि आओ बैठो भाई। तो इनके पढ़ाने का तरीका था कि जिस चौकी पर ये बैठे रहते थे उसी पर बैठाकर अपने शागिर्दों यानी कि स्टूडेंट को भी पढ़ाते थे। तो बोले कि आओ बैठो, तो दोनों जन जाकर बैठ गए। उसके बाद से मौलवी साहब बोले कि क्या पढ़ते हो तुम लोग, तो ये दोनों जन जो है ना अपना अपना किताब जो है ना निकाल कर मौलवी साहब को दिए। तो मौलवी साहब थोड़ा देर उलट पलट किए किताब को, उसके बाद से बोले कि इसमें का जो एक किताब है हमको दे देना, ठीक है, क्योंकि हमको तुम लोगों को पढ़ाना है, इस वजह से मेरे पास तो एक किताब चाहिए। तो मिर्ज़ा Farhatullah beg के पास अपना एक अलग किताब था और वही किताब मियाँदानी के पास था, यानी कि दोनों जन के पास दो किताब था। तो उसमें से एक किताब ये लोग मौलवी साहब को दे दिए, क्योंकि मौलवी साहब मांग रहे थे, तो मौलवी साहब को दे दिए और एक ही किताब से ये दोनों जन पढ़ाई करते थे, ठीक है। पहला दिन ये सब हुआ, मतलब कि पढ़ाई किए, जिस मतलब Farhatullah beg बोल रहे हैं कि मौलवी साहब कब पढ़ाएँ, किस तरह से पढ़ाएँ, ये मैं आगे बताऊँगा, लेकिन हाँ जो कुछ भी मौलवी साहब हमको पढ़ाए थे ना, सब कुछ हमें याद हो गया था। मतलब कि सब कुछ हमारे दिमाग में फिट हो गया था, सब कुछ उस वक्त हमारे दिमाग में था और दिमाग भारी जैसा भी नहीं लग रहा था, एकदम हल्का महसूस हो रहा था। मतलब कि जो कुछ भी पढ़ाया गया था, मौलवी साहब पढ़ाए थे, वो बहुत ही बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाए थे। यहाँ पर Farhatullah beg का कहना है, आप लोग खुद बुक होगा ना तो आप लोग देख भी सकते हैं। इसी तरीके से बोल रहे हैं Farhatullah beg कि मौलवी साहब कैसे पढ़ाते हैं, कब किस तरह से पढ़ाएं, ये मैं आगे बताऊंगा, यानी कि आगे आप लोगों को अभी बताऊंगी तो पता चलेगा। लेकिन उस वक्त मौलवी साहब जिस भी तरह से पढ़ाएँ वो बहुत ही ज़बरदस्त अंदाज में पढ़ाए। दिमाग जो पर एक बोझ जैसा नहीं लग रहा था, भारी जैसा नहीं लग रहा था, हल्का महसूस हो रहा था और सब कुछ उस वक्त याद था हमको, ठीक है ना। अब जो है Farhatullah beg और मियाँदानी ये दोनों जाकर जिस कॉलेज में ये पढ़ते थे, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, हिंदू कॉलेज में उन्नीस सौ एक में दाखिला लिए थे ना, तो हिंदू कॉलेज में जाकर मौलवी साहब के तारीफ़ के पुल बांध दिए। इतना तारीफ़ की, इतना तारीफ़ किए कि पूरा कॉलेज जान गया मौलवी साहब के बारे में। और उसी कॉलेज का एक स्टूडेंट था जिसका नाम था मिस्टर रज़ा, यानी कि Farhatullah beg और मियाँदानी का क्लासमेट ही था मिस्टर रज़ा। तो मिस्टर रज़ा जो है ना, ये मोटिवेट हो गया इन दोनों जन की बातों को सुनकर और ये भी कहने लगा कि मैं भी तुम लोगों के साथ मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए जाऊंगा। अब ये काफ़ी मोटिवेट हो गया था। तो मिस्टर रज़ा बोला कि लेकिन तुम लोग सबसे पहले मौलवी साहब से पूछ लेना कि मैं उनके घर आऊँ पढ़ने के लिए या फिर नहीं, तभी मैं तुम लोगों के साथ चलूँगा। तो Farhatullah beg बोले कि इसमें पूछने वाली क्या बात है, तुम लोग तुम हमारे साथ चलो, मौलवी साहब कुछ भी नहीं बोलेंगे तुमको। तो मिस्टर रज़ा बोले कि नहीं नहीं, तुम सबसे पहले पूछ लेना, नहीं तो हो सकता है कि बिना पूछे जाऊँ तो मौलवी साहब हमसे नाराज़ हो जाए। तो Farhatullah beg बोले कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, मौलवी साहब नाराज़ नहीं होंगे, इस चीज़ की ज़िम्मेदारी हमारी है। बोला जाता है नहीं कि कुछ देर कुछ दिन पढ़ लेने के बाद स्टूडेंट स्टूडेंट जो होते हैं ना, उनके अंदर हिम्मत आ जाती है। मौलवी साहब के प्रति इनके अंदर हिम्मत हिम्मत बढ़ गई थी, ठीक है। और ये फैक्ट है, ये सच्चाई है। स्टूडेंट जब नया नया किसी टीचर के पास पढ़ने के लिए जाते हैं ना, तो अपने आप को बहुत ज़्यादा शरीफ दिखाते हैं, जैसा कि उनके जैसा शरीफ इस दुनिया में कोई नहीं। बदमाशी तो उनमें देखने को नहीं मिलती है स्टार्टिंग में, एक परसेंट भी बदमाशी नहीं करते हैं, किसी भी तरह का कोई शरारत नहीं करते हैं। लेकिन जैसे ही कुछ दिन बीतता है, जैसे जैसे मौलवी साहब या फिर टीचर पुराने होते जाते हैं, तो फिर धीरे धीरे उनका असली रंग <laughs> समझ में आता है, यानी कि धीरे धीरे वो बदमाशी करना स्टार्ट करते हैं। और कुछ स्टूडेंट तो ऐसे होते हैं जो कि अपने टीचर को डांट भी देते हैं, फटकार भी देते हैं, इतने बदतमीज़ टाइप के कुछ स्टूडेंट होते हैं। लेकिन इस तरह के स्टूडेंट जो है ना, कभी भी पढ़ नहीं पाते, क्योंकि जो स्टूडेंट अपने टीचर को टीचर ही नहीं मानेगा, अपने टीचर को ही डांट देगा, फटकार देगा, तो फिर वो टीचर से कैसे शिक्षा, कैसे इल्म हासिल कर सकता है? इम्पॉसिबल है ये, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ना, बहुत ही ये अच्छे स्टूडेंट थे, आप यूँ कह सकते हैं फरमान बरदार स्टूडेंट थे, शागिर्द थे। तो ये जो है मिस्टर रज़ा लास्ट में बोला कि नहीं नहीं, तुम सबसे पहले मौलवी साहब से पूछ कर आना, तब मैं तुम्हारे साथ चलूँगा। तो Farhatullah beg और मियादानी गए और मौलवी साहब के पास जाकर पूछे कि मौलवी साहब, हमारा एक क्लासमेट है जिसका नाम है मिस्टर रज़ा, वो आपके पास पढ़ना चाहता है, तो बताइए वो आए कि नहीं, आपका इजाज़त है कि नहीं। तो मौलवी साहब बोले तुम उसको क्यों नहीं लेकर आ गए, पूछने की क्या ज़रूरत थी। तो Farhatullah beg बोले कि मैं तो बोला ही था उसके साथ चलने के लिए, लेकिन वो बोला कि सबसे पहले मौलवी साहब से इजाज़त ले लो, वो इजाज़त देंगे तभी हम आएंगे, ठीक है। तो मौलवी साहब ये बात सुनकर बोले बड़ा ही फर्माबरदार बच्चा लगता है, तुम लेकर आना कल, देखते हैं ज़रा, उनका भी रंग देख लेते हैं, उनको भी देख लेते हैं ज़रा वो किस टाइप के इंसान हैं, वो किस टाइप के शागिर्द हैं, ठीक है। तो अगले दिन जो है ना Farhatullah beg और मियादानी के साथ मिस्टर रज़ा भी पहुँचे थे मौलवी साहब के घर। कितना बजे? डेढ़ बजे। याद रखिएगा, मौल Farhatullah beg मिस्टर रज़ा को पहले ही बता दिए थे कि तुम कल, मतलब कि Farhatullah beg जो है ना मिस्टर रज़ा को ये तो बता ही दिए थे कि मौलवी साहब तुमको इजाज़त दे दिए हैं आने के लिए, पढ़ने आ जाना, लेकिन ये ध्यान में रखिए ना कि डेढ़ बजे से एक मिनट भी लेट नहीं होना चाहिए, यानी कि राइट तुम डेढ़ बजे पर उनके घर पर पहुंच जाना। अगर एक मिनट भी, दो मिनट भी लेट हुए तो फिर तुमको घर में एंट्री नहीं मिलेगी, ठीक है, फिर अगले दिन तुमको आना पड़ेगा। तो इस तरह बहुत ही सख्त मिजाज के आदमी थे Nazir ahmad. देखिए इनके बारे में धीरे धीरे सब कुछ पता चल रहा है। इनके पढ़ाने का तरीका क्या था, तो चौकी पर खुद बैठते थे और स्टूडेंट को भी बैठा कर पढ़ाते थे। सबसे पहले ये शागिर्दों को मतलब किताब दे देते थे पढ़ने के लिए, कुछ गलती होती थी, मैं आप लोग को बता रही हूँ, धीरे धीरे समझते चलिए और जानते चलिए। तो डेढ़ बजने, डेढ़ बज चुका था, Farhatullah beg और मियादानी तो पहुँच ही गए थे मौलवी साहब के घर और साथ में मिस्टर रज़ा भी पहुँच गए थे। तीनों जन चौकी पर बैठे हुए थे और मौलवी साहब भी जाकर बैठ गए। अब देखिए ये लोग आपस में हिस्सा आप यूँ कह सकते हैं कैटेगरी बना लिए थे। ये बोला नहीं जाता है, क्या बोला जाता है उसको, गांव देहात में उसको क्या कहा जाता है मुझे याद नहीं है, वो वर्ड याद नहीं आ रहा है, लेकिन फिर भी Farhatullah beg और मियादानी जो है ना वो एक तरह से रूटीन बना लिए थे कि एक दिन तुम पढ़ना, मतलब सबसे पहले तुम एक दिन पढ़ना, उसके बाद से अगले दिन जब हम लोग आएंगे तो सबसे पहले मैं पढ़ूंगा, उस तरह से अगले तुम अगले दिन सबसे पहले तुम पढ़ना और फिर उसके अगले दिन सबसे पहले मैं पढ़ूंगा। तो एक तरह से ये रूटीन बना लिए थे, ठीक है। तो अब क्या हुआ था, अब तो यहाँ पर तीन लोग आ गए थे, यानी कि मिस्टर रज़ा भी शामिल हो गए थे, तो अभी कोई नहीं पढ़ रहा था। मौलवी साहब चुपचाप बैठे थे, देख रहे थे कि कोई पढ़े, लेकिन कोई नहीं पढ़ रहा था। ये लोग तो आपस में डिसाइड किए थे एक एक दिन मतलब पढ़ने के लिए, एक दिन Farhatullah beg और एक मियाँ, एक दिन मियादानी, एक दिन Farhatullah beg, एक दिन मियादानी, ठीक है। लेकिन अब मिस्टर रज़ा भी आ गए थे तो सभी लोग चुपचाप थे, अभी शांत माहौल था। आप लोग ज़रा ध्यान से सुनिएगा और मैं बहुत ही आराम आराम से पढ़ा रही हूँ, ज़्यादा हड़बड़ी में नहीं पढ़ा रही हूँ। आप लोग आराम से पढ़िए, कोई जल्दबाजी नहीं है। और अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा स्लो बोल रही हूँ तो कोई दिक्कत नहीं, आप लोग वीडियो को फास्ट भी कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि मुझे तो आप यूँ कह सकते हैं कि अभी रमज़ान का महीना भी चल रहा है, इस रमज़ान के महीने में रोज़ा भी रखना फ़र्ज़ है, आप लोग जानते हैं। तो मैं आराम से धीरे धीरे पढ़ा रही हूँ, आप लोग ध्यान से सुनिए। लेकिन अगर आप लोग को लग रहा है कि बहुत ज़्यादा धीरे धीरे हो रहा है, बहुत ज़्यादा स्लो में पढ़ा रही हूँ, तो आप लोग वीडियो को फास्ट भी कर सकते हैं। सभी तरह का फीचर्स दिया है यूट्यूब ने, ठीक है। तो क्या हुआ, तीनों जन चुपचाप बैठे हुए थे और मौलवी साहब देख रहे थे कि कोई पढ़े, कोई नहीं पढ़ रहा था। मौलवी साहब बोले कि क्यों नहीं पढ़ रहे हो तुम लोग? अच्छा चलो मिस्टर रज़ा तुम ही शुरू करो। किताब दे दिए मौलवी साहब मिस्टर रज़ा को, और मिस्टर रज़ा जो है ना वो मुतनब्बी की शेर पढ़ने लगे। मुतनब्बी एक शायर है और उन्हीं का शेर किताब में लिखा हुआ था, तो उन्हीं का शेर जो है ना मिस्टर रज़ा पढ़ने लगे। अब देखिए क्या हुआ, मिस्टर रज़ा ये शेर को पढ़ रहे थे, लेकिन लग नहीं रहा था कि ये शेर पढ़ रहे हैं, यानी कि शेर को आम बोलचाल की तरह पढ़ रहे थे। एक शेर व शायरी जो होती है ना, शेर व शायरी के अंदाज़ में ही ना पढ़ी जाती है, तो ये शेर व शायरी के अंदाज़ में ना पढ़कर जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं उस तरह पढ़ने लगे, और इतना बेकार पढ़े कि मौलवी साहब का जो दिमाग है ना वो ठनक गया, मतलब बहुत ज़्यादा ये देखकर शॉक्ड हो गए। अब क्या हुआ, मौलवी साहब बोलने लगे कि अजब अजब नमूने के शागिर्द हमारे यहाँ पढ़ने के लिए आते हैं। मिस्टर रज़ा तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ, एक नेक सलाह देना चाहता हूँ, क्या तुम मेरी एक सलाह मानोगे? तो अब मिस्टर रज़ा पहली बार आए थे मौलवी साहब के, के घर पढ़ने के लिए। शर्माते हुए मिस्टर रज़ा बोले कि जी मौलवी साहब बोलिए। तो मौलवी साहब बोले देखो मुकर न जाना, मेरी सलाह मानोगे ना, बात से बात से तुम मुकरोगे तो नहीं ना? तो मिस्टर रज़ा बोले कि नहीं नहीं बिल्कुल नहीं मौलवी साहब, आप बोलिए। तो मौलवी साहब बोले कि देखो कल से तुम हमारे यहाँ पढ़ने के लिए मत आना। अब ये सुनकर मिस्टर रज़ा जो है ना अब वो और भी ज़्यादा आप यूँ कह सकते हैं शॉक्ड हो जाना, अब चुप हो गए कि लगता है मुझसे गलती हो गई है। इस तरह स्टूडेंट डर जाते हैं ना, उस तरह हो गया था। तो मौलवी साहब बोले देखो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि तुम हमारे यहाँ कभी पढ़ने के लिए आना ही मत, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं सिर्फ तुमसे ये कहना चाहता हूँ कि तुम अभी बेसिक नॉलेज लो, ठीक है, जो बेसिक इल्म होता है ना वो हासिल करो। काली जान के यहाँ जाओ, दस पंद्रह दिन वहाँ पर तुम पढ़ाई करो, ताकि तुम्हारे कानों को ये पता चले कि नस्र और शायरी में क्या फ़र्क होता है, ठीक है ना। तो जाकर तुम वहाँ पर बेसिक क्लास लो और तब तुम हमारे यहाँ पढ़ने के लिए आना। भाई मुझे तो शेर के गले पर इस तरह छुरी फेरते हुए देखा नहीं जाता है। मुझे क्या पता था कि मुतनब्बी की शेर को इन बताशों की गली में Nazir ahmad के कमरे में बैठकर मौलवी रज़ा साहब इस तरीके से हलाल करेंगे, इस तरह से कि इस शेर का गला घोट देंगे, इतना बेकार शेर पढ़ेंगे, मुझे तो ये पता ही नहीं था। एक काम करो, तुम मत आना कल से, तुम जाओ सबसे पहले बेसिक क्लास लो। अब ये बात बोले और मिस्टर रज़ा बहुत ही ज़्यादा उनका इंसल्ट हो चुका था। अब वहाँ पर मौलवी साहब जो है ना छुट्टी कर दिए, चले गए। और रास्ते में Farhatullah beg और मियादानी ये दोनों जन मिस्टर रज़ा की खूब मजाक उड़ाए थे। और उसके बाद से मिस्टर रज़ा ऐसे ट्यूशन से निकले, ऐसे निकले कि दोबारा वापस मौलवी साहब के पास पढ़ने के लिए नहीं आए, क्योंकि मौलवी साहब बहुत ज़्यादा बेइज्जती भी कर दिए थे मिस्टर रज़ा की, ठीक है। तो मिस्टर रज़ा तो निकल गए, लेकिन ये जो मिर्ज़ा Farhatullah beg और मियादानी है ये दोनों जन हमेशा मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए आते थे। अब एक चीज़ याद रखिएगा, जो मिर्ज़ा Farhatullah beg है ना, वो बोल रहे हैं, इसी खाका में बोल रहे हैं कि मुझसे एराब की गलती होती थी, यानी कि मिर्ज़ा Farhatullah beg शेर पढ़ने के दौरान जब मौलवी साहब पढ़ाते थे तो पढ़ाने के दौरान जब Farhatullah beg पढ़ते थे तो उस वक्त ये एराब की सबसे ज़्यादा गलती करते थे। यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाता है कि Farhatullah beg शेर ख्वानी के दौरान किस तरह की गलती करते थे, तो ऑप्शन में दिया रहेगा एराब की गलती, तो आप लोग एराब की गलती धीरे से टिक कर दीजिएगा। एराब का मतलब होता है ज़बर ज़ेर पेश, यानी कि ये ज़बर को ज़ेर, ज़ेर को पेश, पेश को तस्दीद, इसी तरीके से पढ़ दिया करते थे। जैसे कि देखिए यहाँ पर अंजुमन लिखा गया है, किधर यहाँ पर किधर मैं लिखी थी, किधर गया अंजुमन है, ये रहा अंजुमन लिखा गया है। तो कुछ लोग ऐसे होंगे जो इस वर्ड को इंजुमन भी पढ़ेंगे, इंजमन भी पढ़ेंगे, इंजमन, कोई अंजुमन, कोई अंजमन, मतलब इसी को कहते हैं। कभी कोई ज़ेर लगा कर पढ़ेगा, कोई ज़बर लगा कर पढ़ेगा, तो इसी को कहते हैं एराब। मतलब कि इसी तरीके से यही गलती Farhatullah beg से भी होती थी, ये एराब की गलती कर देते थे, कभी ज़बर लगाकर, कभी ज़ेर लगाकर, कभी पेश को ज़बर और ज़ेर को पेश, इस तरह से पढ़ दिया करते थे। तो Farhatullah beg से एराब की गलती थी, होती थी। और मियादानी से किस तरह की गलती होती थी, तो याद रखिएगा मियादानी ये गलती करते थे कि ये शेर को शेर की तरह ना पढ़कर नस्र की तरह पढ़ देते थे, यानी कि ये वही गलती करते थे जो मिस्टर रज़ा गलती किए थे। लेकिन मियादानी थोड़ा कम गलती किए थे। मिस्टर रज़ा जो पढ़े थे ना वो तो बहुत ही ज़्यादा भयंकर गलती किए थे, मतलब इतना ख़तरनाक कि मौलवी साहब से सुना नहीं गया पढ़ते हुए, ठीक है। मतलब कि ये जो शेर को पढ़े थे तो शेर को शायरी के अंदाज़ में नहीं, मतलब कि नस्र की ऐसा पढ़े कि मौलवी साहब से रहा नहीं गया, ये बहुत ज़्यादा गलती कर दिए थे। लेकिन मियादानी थोड़ा सा ही गलती करते थे, मतलब कि ये शेर को नस्र की तरह पढ़ते थे लेकिन उस तरह से नहीं जिस तरह की मिस्टर रज़ा पढ़े थे, ठीक है। तो इन दोनों से यही गलती होती थी। क्वेश्चन इस तरह से भी पूछा गया था कि मियादानी शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे, तो ये शेर को नस्र की तरह पढ़ दिया करते थे। ऑप्शन में दिया रहेगा, धीरे से टिक कर दीजिएगा, ठीक है।
तो अब ज़रा इन लोगों की कहानी सुनते हैं Farhatullah beg और मियाँदानी की। अब मौलवी साहब के यहाँ सिर्फ यही दो जन आने लगे पढ़ने के लिए, Farhatullah beg और मियाँदानी। तो एक बार की बात है कि मौलवी साहब दिए थे किताब पढ़ने के लिए Farhatullah beg को। तो Farhatullah beg जो है ना शेर पढ़ रहे थे, और ऐसे होता है ना कि मौलवी साहब सुन रहे हैं और स्टूडेंट पढ़ रहा है, तो मतलब Farhatullah beg ऐसे पढ़ रहे थे मौलवी साहब के सामने और मौलवी साहब बैठ कर देख रहे थे और पढ़ते पढ़ते गए और कोई एक ऐसा लफ्ज़ था जिसको ये मतलब पढ़ रहे थे नॉर्मली, और पढ़ते पढ़ते उस दिन बहुत ज़्यादा गलती कर दिए Farhatullah beg, मतलब बहुत ज़्यादा एराब की गलती कर दिए। पढ़ते गए और वो गलत पढ़े, मतलब कोई लफ्ज़ था जिसको गलत पढ़ दिए Farhatullah beg. तो मौलवी साहब बोले क्या बोले, क्या पढ़े? इस तरह होता है ना कि जैसे कि पढ़ते पढ़ते जाओ तो गलत पढ़ दो, तो मौलवी साहब बोलते हैं क्या पढ़े। इस तरह हमारे साथ भी हुआ है, इनफैक्ट आप लोगों के साथ भी हुआ होगा। ऐसे पढ़ते पढ़ते जाओ और कोई गलत शब्द पढ़ दो तो फिर टीचर जो होते हैं ना वो पूछने लगते हैं क्या पढ़े उसको। तो उसी तरीके से मौलवी साहब थे, वो सुन रहे थे ध्यान से और मौलवी साहब शेर को पढ़ रहे थे और उसी में एक गलत लफ्ज़ पढ़ दिए, जिसकी वजह से मौलवी साहब ध्यान से सुनते सुनते बोले क्या पढ़े है, क्या पढ़े, ज़रा फिर से पढ़ो तो। तो अब इनको लग गया Farhatullah beg को कि हम गलत पढ़े हैं। तो अब जो ज़बर मतलब जो एराब पढ़े थे अब उसको बदल दिए, यानी कि ज़बर जो पढ़े थे उसको ज़ेर लगाकर पढ़ दिए, फिर भी गलत हो गया। तो फिर बोले फिर क्या क्या क्या, तो अब बोले क्या कि अच्छा ज़ेर, तो ये मन में सोच रहे थे अच्छा ज़ेर भी नहीं होगा, तो फिर अब पेश लगाकर पढ़े, मतलब एराब बदल दिए। तो जब पेश मतलब एराब बदल कर पढ़े तो फिर भी गलत। तो मौलवी साहब बोले हूँ, ऐसे गुस्सा होकर नहीं बोले हूँ हूँ, मतलब कि वो उस तरह पढ़ाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर तो अब Farhatullah beg की हालत ख़राब हो गई थी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गलती उस वक्त कर रहे थे। अब मौलवी साहब गुस्सा हो गए थे। अब गुस्सा तो हो गए थे, ठीक है, बोले कि तुम रहने दो ज़रा मियाँदानी आप पढ़िए तो ज़रा। तो मियाँदानी को दिए मौलवी साहब किताब पढ़ने के लिए। तो मियाँदानी भी इतना गलती की है ना, शेर को पढ़ रहे थे, शेर को शायरी के अंदाज में ना पढ़कर ऐसा नस्र की तरह पढ़े कि मौलवी साहब का गुस्सा जो है ना 110 डिग्री से ऊपर चढ़ गया। बहुत ज़्यादा मौलवी साहब गुस्सा हो गए और यूं किताब उठाए और फेंके इतना तेज़ कि कमरे के दरवाजे से होते होते हुए जाकर आंगन में गिर पड़ा किताब। जिस तरह सांप फुफकारता है उस तरह एकदम शेर की दहाड़ की तरह आवाज़ निकालते हुए मौलवी साहब बोले कि निकल जाओ जल्दी हमारे घर से, ना तो तुम लोग मेरे पास पढ़ने के काबिल हो और ना ही मैं तुम लोगों को पढ़ाने के लायक हूँ, निकलो हमारे घर से, दफ़ा हो जाओ। अब ये गुस्सा देखकर Farhatullah beg और मियाँदानी दोनों जन एकदम चुप, इन लोगों की हालत ख़राब थी।
Farhatullah beg जो है ना वो मियादानी का चेहरा देख रहे थे और मियादानी जो है ना वो Farhatullah beg का चेहरा देख रहे थे। माहौल पूरा गर्म था। अब जो आंखों ही आंखों में इशारा नहीं किया जाता है, तो आंखों ही आंखों में इशारा करते हुए मियादानी Farhatullah beg से बोले, अब चला जाए, मौलवी साहब बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए हैं, चलो चलो। तो Farhatullah beg बोले, नहीं हरगिज़ नहीं, बैठो बैठो। इस तरह आंखों में इशारा करते हुए नहीं बोला जाता, आंखों ही आंखों में इशारा करते हुए वही बात हो रही थी यहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर कुछ ये लोग बोलने के लायक थे नहीं, बहुत ज़्यादा माहौल सीरियस हो गया था। तो वही बोले मियादानी कि अब चला जाए। तो मौलवी Farhatullah beg जो है ना वो बोले कि नहीं हरगिज़ नहीं, बैठो बैठो, चुपचाप रहो, बैठो यहीं पर। अब कुछ देर के बाद मौलवी साहब जाने के लिए तो बोल दिए थे, अब वो इंतज़ार कर रहे थे कि अब जाए अब जाए, लेकिन ये लोग दोनों जन वहीं पर बैठे ही बैठे थे, उठ ही नहीं रहे थे जाने के लिए। मौलवी साहब देख रहे हैं कि ये लोग तो टस से मस नहीं हो रहा है। तो फिर मौलवी साहब बोले कि तुम लोग जाते हो कि नहीं? तो Farhatullah beg बोले, मौलवी साहब जब तक हमें कोई यहाँ से धक्का देकर नहीं निकालेगा ना तब तक हम लोग यहाँ से निकलेंगे नहीं, और अगर बाहर चले भी गए ना तो दोबारा वापस हम लोग यहाँ पर आ जाएंगे, लेकिन आपसे पढ़ कर ही जाएंगे। अब ये बेहयाई देखकर जो है ना मौलवी साहब थोड़ा सा नरम पड़े। उसके बाद से मौलवी साहब बोले, देखो तुम नहीं जाना चाहते हो, नहीं दफ़ा होना चाहते हो, मत जाओ, लेकिन मैं तुम लोगों को पढ़ाऊँगा ही नहीं। तो Farhatullah beg बोले, ठीक है मत पढ़ाइए, लेकिन बिना पढ़े हुए ना तो हम लोग आज तक यहाँ से गए हैं और ना ही जाएंगे। मतलब बिना पढ़े हुए ना तो हम लोग यहाँ से टले हैं और ना ही हम लोग यहाँ से टलेंगे। जाएंगे तो हम लोग आप लोग हम लोग जो है ना आपसे यहाँ से पढ़ के ही जाएंगे। अब ये बेहयाई देखकर मौलवी साहब का गुस्सा जो है और थोड़ा शांत हो गया, थोड़ा सा नरम हुआ और बोले कि देखो मेरी तबीयत बहुत ख़राब है, तुम लोग चले जाओ और कल आ जाना तुम लोग पढ़ने। तो Farhatullah beg बोले, नहीं मौलवी साहब, हम बोल दिए ना कि हम लोग पढ़ेंगे तो आप ही से पढ़ेंगे, आज ही पढ़ेंगे और आज ही पढ़ेंगे मतलब अभी पढ़ेंगे, बिना पढ़े हुए हम लोग यहाँ से जा ही नहीं सकते हैं। पढ़ना है तो अभी पढ़ना है, आज ही पढ़ेंगे और अभी पढ़ेंगे। आप पढ़ाना है तो पढ़ाइए, नहीं तो हम लोग यहाँ से टलने वाले नहीं हैं। और आखिर में क्या हुआ, इसी तरीके से बात होते होते आखिर में मौलवी साहब की हार ही हुई और यहाँ पर Farhatullah beg और मियादानी शागिर्दों का जीत हो जीत हो गया। मतलब लास्ट में मौलवी साहब को ये लोग मना ही लिए और आखिर में मौलवी साहब बोले कि खुदा महफूज रखे तुम जैसे शागिर्दों को, तुम जैसा शागिर्द भी किसी के ना होगे। शागिर्द क्या, तुम लोग तो उस्ताद के भी उस्ताद निकले। अच्छा भाई मैं हारा मैं हारा, जाओ किताब लेकर आओ आंगन से।
और जल्दी से लाकर सबक अपना पढ़ो और पढ़कर जाओ, जल्दी से हमारा पिंड छोड़ो, हमारा पीछा छोड़ो। देखते हैं कि तब कब तक तुम लोग हमारा पीछा करते रहोगे, कब तक तुम लोग हमारा पीछा छोड़ोगे, ठीक है ना। और आखिर में पहले जिस तरह मौलवी साहब पढ़ा रहे थे, पहले जैसे हो गए मौलवी साहब। और मौलवी साहब कहा भी करते थे कि अगर तुम उस दिन तुम लोग चले जाते ना तो दोबारा तुम लोगों को हमारे घर में घुसना नसीब ही नहीं होता। उस दिन मैं तुम्हारे शौक़ को आज़मा रहा था, लेकिन तुम लोग तो मुझे ही आज़मा डाले, ठीक है। मतलब कि खुदा तुम जैसे शागिर्द सबको नसीब करे। ये बेहयाई नहीं मियाँ, ये शौक़ है इल्म का। जिसको चस्का होता है वह बुरा भला सब कुछ सुनता है अपने उस्ताद का। और जो बदशौक़ होते हैं, जिनको पढ़ाई करने का कोई शौक़ नहीं होता, वो धीरे से अपना रास्ता निकाल लेते हैं, यानी कि वो निकल जाते हैं, छोड़ कर चले जाते हैं। अगर तुम लोग उस दिन छोड़ कर चले जाते ना तो फिर तुम लोगों को दोबारा हमारे घर में घुसना नसीब नहीं होता, ठीक है। तो उस वक्त मैं तुम लोगों का इम्तहान ले रहा था। तो बदशौक़ स्टूडेंट कभी भी जो है ना धीरे से पतली गली से निकल जाते हैं, लेकिन जो शौक़ वाले स्टूडेंट होते हैं, यानी कि जिनको पढ़ने का शौक़ होता है, वो किसी भी तरीके से अपनी पढ़ाई मुकम्मल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर फाइनली ये जो खाका है इसका एंड हो जाता है। और इस खाका के ज़रिए आप लोगों को पता चला ना कि मौलवी साहब कैसे आदमी थे, इनकी शख्सियत पता चली ना कि मौलवी साहब बहुत ही सख्त मिजाज के आदमी थे, ठीक है। ये टाइम के बहुत ही पक्के थे, टाइम दे दिए थे डेढ़ बजे तो डेढ़ बजे आ ही जाना है, एक दो मिनट भी लेट होता तो ये घर में घुसने नहीं देते थे। उसके बाद से सख्त मिजाज के तो आदमी थे ही, उसके बाद से ये बहुत, इनका पढ़ाने का तरीका क्या था, नॉर्मली जिस तरह बैठते थे ये उसी तरह अपने शागिर्दों को भी बैठाते थे, यानी कि चौकी पर बैठाते थे, खुद भी चौकी पर बैठते थे। और उसके बाद से सबसे पहले अपने शागिर्दों को किताब पढ़ने के लिए देते थे और वो सुनते थे, और जब वो गलती करते थे तो बताते थे, लेकिन अगर स्टूडेंट बार बार गलती करे तो बहुत डांटते भी थे, ठीक है। तो ये सारी बात थी Nazir ahmad के बारे में, इतना सारा कुछ आप लोग को पता चल गया। तो I hope आप लोग को ये खाका समझ में आया होगा। और इससे सीख क्या मिली आप लोगों को, सीख लेना ज़रूरी है। इससे सीख ये मिला आप सभी लोगों को कि पढ़ाई करने का शौक़ हर स्टूडेंट के अंदर होनी चाहिए। आपके अंदर शौक़ है तो चाहे किसी भी परिस्थिति में आप क्यों ना हो, आप कितना भी बिज़ी क्यों ना हो, लेकिन आप अपने पढ़ाई के लिए समय ज़रूर निकालें। अपने इल्म को नामुकम्मल कभी भी मत छोड़ें, यानी कि पूरा अपने पढ़ाई को मुकम्मल करें। आज आप लोगों का जो भी टारगेट है पढ़ाई का, वो टारगेट को पूरा करें। उसी तरीके से कल जो भी टारगेट होगा वो टारगेट पूरा होना चाहिए, यानी कि पढ़ाई भी किसी भी परिस्थिति में अधूरी नहीं छूटनी चाहिए, ठीक है। ये हमें सीख मिलती है। और ये भी इस चैप्टर से हमें सीख मिलती है कि हमें हमेशा अपने उस्ताद यानी कि टीचर की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, ठीक है। चाहे हम कितने भी बड़े क्यों ना हो जाए, कितने भी सक्सेस क्यों ना हो जाए, लेकिन जो टीचर होते हैं ना, उस्ताद, वो उस्ताद ही होते हैं, वो आपके टीचर ही हैं जो आपको शिक्षा दिए हैं, आपको ज्ञान दिए हैं, नॉलेज दिए हैं। तो आपको हमेशा अपने उस्ताद यानी कि टीचर की रिस्पेक्ट करनी है, ठीक है। ये इस चैप्टर के ज़रिए जो है ना सीख हमें मिलती है। और आप यूँ कह सकते हैं कि मैं भी कितना भी आगे क्यों ना चली जाऊँ, हमारे भी जो मौलवी साहब हैं और हमारे जितने भी टीचर हैं, मैं उनका दिल से रिस्पेक्ट करती हूँ। और ये बेशक होनी चाहिए, क्योंकि जो जो व्यक्ति, जो शख्स आपको आगे बढ़ने के लिए इल्म दे रहा है, ज्ञान दे रहा है, नॉलेज दे रहा है, उसी को आप यूँ डांट देते हैं, फटकार देते हैं, ये बहुत गलत बात है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को मैं देखी हूँ, टीचर जिससे वो पढ़ते हैं उसी को कुछ कुछ मतलब कुछ काज बोल देते हैं, डांट कर बोल देते हैं, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। हमेशा रिस्पेक्ट बनी रहनी चाहिए। हाँ, दोस्त की तरह आप अपने टीचर के साथ रहिए, दोस्त की तरह जो भी पूछना है पूछिए, लेकिन दिल में रखिए कि ये हमारे टीचर है, दिल से गुरु मानना है, दिल से सम्मान करना है, रिस्पेक्ट करना है, ठीक है, ये सबसे बड़ी बात होती है। तो चलिए, आई होप आप लोगों को ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। फाइनली यहाँ पर ये जो चैप्टर है, पहला चैप्टर, ये कंप्लीट होता है। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा और वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर समझ में आया है जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई हूँ तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक करें और कमेंट में भी लिखकर बताएं ताकि हमें भी संतुष्टि मिले कि हाँ आप लोगों को चीज़ें समझ में आ रही है, ठीक है। और वीडियोज़ को आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। जितने भी आप लोगों के रिश्तेदार हैं चाहो तो आप शेयर कर दीजिए। चैप्टर 1 है तो इसका स्टेटस ज़रूर लगना चाहिए, हो सके तो स्टेटस भी ज़रूर लगा दीजिएगा। और चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, हमारे वीडियोज़ को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो, नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और हाँ, अभी लाइव क्लासेस नहीं लिया जा रहा है, अभी आप लोगों को सिर्फ कंटेंट दिया जा रहा है, यानी कि सिर्फ पढ़ाया जा रहा है। जब लाइव क्लासेस होगा तो आप लोगों को बता दिया जाएगा, तो आप लोग लाइव क्लास में जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।